नमस्कार दोस्तों, stock market में इन्वेस्ट करने से पहले बहुत से फैक्टर्स को कंसीडर करना जरूरी है। एक ऐसा फैक्टर है Fundamental Analysis, जिसकी मदद से इन्वेस्टर्स कंपनी के फाइनेंशियल हेल्थ और फ्यूचर पोटेंशियल को इवेल्युएट कर सकते हैं। इस आर्टिकल में हम Fundamental Analysis के बारे में बात करेंगे और ये डिस्कस करेंगे कि कैसे आप इसे करें। सबसे पहले Fundamental Analysis का मतलब है कि आप कंपनी के फाइनेंशियल हेल्थ और फ्यूचर पोटेंशियल को इवेल्युएट करते हैं। इसके लिए आप कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और रिपोर्ट्स को एनालिसिस करते हैं। ये रिपोर्ट्स कंपनी के financial performance, revenue, profits, debt, equity, cash flow और अदर फाइनेंशियल मैट्रिक्स पर बेस्ड होती है। इसके अलावा आपको कंपनी के इंडस्ट्री और कॉम्पिटिटर्स के बारे में भी जान लेना चाहिए। इससे आप ये जान सकते हैं कि कंपनी के पास क्या एडवांटेज और चैलेंजेस हैं। इसके अलावा कंपनी के मैनेजमेंट टीम और उनकी विजन को भी एनालिसिस करना जरूरी है। Fundamental Analysis करने के लिए आपको कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर फोकस करना होगा। कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में दो प्राइमरी सेक्शन होते हैं, इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट। इनकम स्टेटमेंट में कंपनी के अर्निंग्स और एक्सपेंसेस को रिकॉर्ड किया जाता है। बैलेंस शीट में कंपनी के एसेट, लायबिलिटीज और इक्विटी को रिकॉर्ड किया जाता है। आपको कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर फोकस करके कंपनी के परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करना होगा। इससे आप ये जान सकते हैं कि कंपनी प्रॉफिटेबल है या नहीं, क्या कंपनी के पास डेट है या नहीं और क्या कंपनी की ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स है या नहीं। इसके अलावा आपको कंपनी के इंडस्ट्री और कॉम्पिटिटर्स को भी एनालिसिस करना होगा। अगर आपको कंपनी के इंडस्ट्री और कॉम्पिटिटर्स के बारे में नॉलेज होगा तो आप ये जान पाएंगे कि कंपनी के पास क्या एडवांटेजेस और चैलेंजेस हैं। इसके अलावा आप ये भी एनालिसिस कर सकते हैं कि कंपनी अपने कॉम्पिटिटर से बेटर कैसे है और क्या कंपनी के पास कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। इसके अलावा आपको कंपनी के मैनेजमेंट टीम को भी एनालिसिस करना होगा। मैनेजमेंट टीम की विजन और एग्जीक्यूशन एबिलिटी कंपनी के ग्रोथ और सक्सेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। आपको कंपनी के मैनेजमेंट टीम के पास्ट परफॉर्मेंस को एनालिसिस करना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या वो कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ के लिए कैपेबल है या नहीं। इन सब फैक्टर्स को कंसीडर करके आप Fundamental Analysis कर सकते हैं और कंपनी के फ्यूचर पोटेंशियल और फाइनेंशियल हेल्थ को इवैल्यूएट कर सकते हैं। इससे आप stock market में इन्वेस्ट करने से पहले अच्छी तरह से समझ पाएंगे कि आपको किस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए और किस कंपनी से बचें। इन कंक्लूजन, Fundamental Analysis एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है stock market में इन्वेस्ट करने के लिए। इसके थ्रू आप कंपनी के फाइनेंशियल हेल्थ और फ्यूचर पोटेंशियल को इवैल्यूएट कर सकते हैं और अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजन को इन्फॉर्म्ड वे में लेंगे। मित्रों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।